नमस्कार, dr. mulla adam ali जी के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे रामवृक्ष बेनीपुरी जी की रेखाचित्र माटी की मूरतें। रामवृक्ष बेनीपुरी हिंदी के श्रेष्ठ रेखाचित्रकार माने जाते हैं। इनके रेखाचित्रों में सरल भाषा शैली में सिद्धहस्त कलाकारी दिखाई देती है। माटी की मूरतें वर्ष 1946 में प्रकाशित हुई। इस संग्रह को विशेष ख्याति मिली। इस संग्रह में इन्होंने समाज के उपेक्षित पात्रों को गढ़कर नायक का दर्जा दिया है। उदाहरण स्वरूप रजिया नामक रेखाचित्र के माध्यम से निम्न वर्ग की एक बालिका को जीवंत कर दिया। इस संग्रह के अन्य रेखाचित्रों में बलदेव सिंह, मंगर, बालगोबिन, भगत, बुधिया, सरजू भैया आदि प्रमुख हैं। इन रेखा चित्रों की श्रेष्ठता के बारे में मैथिली शरण गुप्त का कथन है, लोग माटी की मूर्तें बनाकर सोने के भाव बेचते हैं, पर बेनीपुरी सोने की मूर्तें बनाकर माटी के मोल बेच रहे हैं। माटी की मूरतें संग्रह की रचनाओं में बेनीपुरी जी ने गांव की जमीन से उठाए गए कुछ अनगढ़ चरित्रों को न केवल रंगत दी है, अपितु उनमें प्राण भी फूंक दिए, फूंक डाले। गांव के किसी पीपल या बड़ के नीचे रखी हुई माटी की मूर्तों के बारे में बेनीपुरी जी उन मूर्तियों को जीवनियों व चलते फिरते हुए शब्द चित्र मानते हुए कहते हैं, मानता हूँ कला ने उन पर पच्चीकारी की है, किंतु मैंने ऐसा नहीं होने दिया कि रंग रंग में मूल रेखाएं ही गायब हो जाएं। मैं उसे अच्छा रसोइया नहीं मानता जो इतना मसाला रख दे कि सब्जी का मूल स्वाद ही नष्ट हो जाए। यह जीवन के विविध रंगों को रेखांकित करती बेनीपुरी जी की सशक्त लेखनी से निकली आकर्षक, मार्मिक और संवेदनशील रेखा चित्र है। दोस्तों, अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।